गुजरात में एक आदमी को सड़क में नमाज पढ़ना पड़ा भारी। इस पूरी वीडियो में हम आपको विस्तार से बताएँगे। नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। हाल ही में सड़क पर नमाज पढ़ने पे एक वीडियो वायरल हो रहा है कि गुजरात में एक आदमी सड़क पर नमाज पढ़ रहा है और उसको पुलिस वाले गिरफ्तार करके ले गए। भारत में इन दिनों खुले भारत में इन दिनों खुले में नमाज पढ़ने को लेकर काफ़ी खासा बवाल आपको सुनने को मिल जाएगा कि सड़क पे नमाज नहीं पढ़ सकते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर देखा जाए, फ्लाइट में अगर कोई भजन बजाया जा रहा है तो उस भजन को सब हर्षोल्लास से गाते हुए दिखते गाते हुए नजर आएँगे। लेकिन अगर कोई एक आदमी, कोई एक शख्स खुले में नमाज पढ़ ले तो उसको गिरफ्तार कर लिया जाता है। जिस तरीके से गुजरात में एक वीडियो सामने आई है कि एक युवक, सैंतीस साल का वह युवक बताया जा रहा है और उसका नाम जो है वो बचौल खान बताया जा रहा है कि एक युवक एक सड़क पे नमाज पढ़ रहा है और उसके बाद वो वीडियो वायरल हो गई है सोशल मीडिया पे और पुलिस ने वो वीडियो देखी, फिर उसके बाद जो हुआ कि उसको गिरफ्तार कर लिया गया। मतलब एक युवक से क्या इतनी भीड़ लग गई कि ट्रैफिक जाम हो गया कि उसको अब सड़क पे नमाज भी पढ़ने नहीं दिया जाएगा और कुछ उसको इस तरीके से गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इस पूरी वीडियो में हम आपको बताएँगे कि किस तरीके से मुसलमानों के साथ किस तरीके की चीज़ें होती हैं कि मुसलमानों को मुसलमानों को इस समाज में रहना ही मुश्किल हो गया है कि अगर आप इस देश में रह रहे हैं और आप मुसलमान हैं तो आप नमाज नहीं पढ़ सकते हैं, अगर खुले में आपको नमाज पढ़ने से रोक दिया जाएगा। वहीं दूसरी तरफ अगर देखा जाए, कोई दूसरी धर्म के लोग अगर अपना त्यौहार मनाते हैं, जुलूस निकालते हैं, कुछ भी अगर झांकियां निकाली जाती हैं, बड़ी तादाद में लोग आते हैं और वहाँ तब ट्रैफिक जाम नहीं होता है। मतलब अगर एक युवक सड़क पर नमाज पढ़ ले तो उसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। ये पूरा जो मामला है, हम आपको बताएं, पूरा जो मामला है वो गुजरात का मामला बताया जा रहा है। ये गुजरात में एक बनासकांठा में व्यस्त बताया तो ये जा रहा है कि वो व्यस्त सड़क थी, पर वीडियो में कुछ ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है कि सड़क जाम हो गई हो, क्या सड़क सड़क पे लोग आ जा पा नहीं रहे हो। वहां पे जो सैंतीस साल का वो युवक था, जो सैंतीस साल का ये बचौल खान बताया जा रहा है, वो ट्रक को एक साइड में खड़ा करता है, सड़क के साइड में खड़ा करता है और वहीं अपने ट्रक के सामने ही नमाज पढ़ने लग जाता है। उसके बाद ये वीडियो बहुत वायरल हुआ और वीडियो वायरल होने के बाद जब पुलिस ने ये वीडियो देखा तो उस शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया। इसमें तमाम लोग भी अपनी टिप्पणियां दे रहे हैं, कह रहे हैं कि आ, कि एक समुदाय को क्या, एक समुदाय को इसमें टारगेट बनाया जा रहा है, या फिर ये भी कहा जा रहा है कि संविधान में दिए लोकतांत्रिक आधारों के विपरीत भी बताया जा रहा है कि मतलब अगर एक शख्स से इतनी भीड़ या इतना ट्रैफिक जाम हो जाता है, वही दूसरी तरफ अगर देखा जाए कोई कांवड़ निकालता है, कोई यात्राएं करता है अपनी, तो उससे ट्रैफिक जाम नहीं होता, उनको तो कोई कुछ नहीं कहता है। लेकिन एक शख्स ने अगर सड़क पर नमाज पढ़ ली तो गुनाह कर दिया, मतलब अब उसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। मतलब एक मुसलमान होना इस देश के लिए क्या गुनाह है? जिस तरीके से भाजपा सरकार कहती है कि हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, राम मंदिर बनाएंगे, वहीं दूसरी तरफ मतलब अब मुसलमान का इस देश में रहना ही मुश्किल हो गया कि वो अब नमाज भी नहीं पढ़ सकता है। एक सड़क पे अपने ट्रक के सामने नमाज पढ़ रहा है, किसी को कोई दिक्कतें नहीं हो रही है, फिर भी उसके बाद उसको गिरफ्तार कर लिया गया। इस पे तमाम लोग अपनी टिप्पणियां दे रहे हैं, एक्स पे पोस्ट करके लिख रहे हैं, हम आपको पढ़ के सुना देते हैं। इस पे मोहम्मद तनवीर लिखते हैं, इंडिगो फ्लाइट में हिंदू भीड़ भजन कीर्तन कर रही, बस कोई मुस्लिम नमाज पढ़ लेता तो अब तक कितनों की धार्मिक भावना भड़क जाती। कि इंडिगो फ्लाइट में जब भजन बजाया जा रहा था तो सब उसको बहुत ही अच्छे से इंजॉय कर रहे थे, हर्षोल्लास मना रहे थे, वीडियो बना रहे थे उस पर। अगर वही इंडिगो फ्लाइट में अगर कोई नमाज पढ़ लेता तो इस पर बवाल मच जाता। वहीं दूसरी तरफ एक और जो फिरदौस फिजा है वो लिखती हैं कि सैंतीस साल के मुस्लिम ट्रक ड्राइवर बचल खान को सड़क के किनारे नमाज पढ़ने पर गिरफ्तार कर लिया गया है, अब नमाज पढ़ना भी जुर्म हो गया है क्या? मतलब अगर वो अपनी शांतिपूर्वक नमाज पढ़ रहा है, सैंतीस साल का वो युवक किसी को कोई भी तकलीफ दिए तो अब नमाज पढ़ना भी क्या गुनाह हो गया है? अगर कोई इंसान शांति से बिना किसी को तकलीफ दिए नमाज पढ़ रहा है तो इसमें भी अब उसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा क्या? तमाम ऐसी चीज़ें नज़र आती हैं जहां MODI जी सबका साथ सबका विकास की बात कर रहे हैं, वहां अगर देखा जाए तो इसमें कहा जाता है सबका साथ नहीं, सिर्फ दूसरे धर्म का विकास हो रहा है, मुस्लिम समाज को कहीं ना कहीं पीछे छोड़ दिया जा रहा है, क्योंकि अब उनके नमाज पढ़ने तक पर रोक लगा दी जाती है। उसमें एक और जो वीडियो है वो सामने आ रहा है, जो मोहम्मद तनवीर ने एक वीडियो पोस्ट करते हुए कहा है कि उत्तर प्रदेश अलीगढ़, क्या यह मुस्लिम विरोधी बयान नहीं है? अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय पर अभद्र टिप्पणी भी कर रहा है, मुझे पता है कि यह गिरफ्तार नहीं होगा। मतलब एक और भाषण में वो मुसलमानों के लिए गलत टिप्पणी कर रहा है, गलत चीज़ें बोल रहा है, और उसके बाद मोहम्मद तनवीर कहता है कि मुझे पता है ये गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, क्योंकि अब मुसलमानों के हित में कोई बात ही नहीं करता है। मुसलमानों को किस तरीके से परेशान किया जाता है, नमाज नहीं पढ़ने दिया जाता है। और ये जो पूरा मामला है ये सोशल मीडिया पे वायरल हुआ। पहले जब ये सोशल मीडिया पे वायरल हुआ फिर पुलिस तैनात हुई, गुजरात की पुलिस उसको पकड़ के ले गई और कार्रवाई चला रही है। इसमें तमाम चीज़ें ये नज़र आती हैं, कोई और धर्म अगर ये चीज़ कर ले तो उसको कोई कुछ नहीं कहेगा, लेकिन अगर मुसलमान कर ले तो बहुत चीज़ें गलत हो जाती हैं, उनको पकड़ लिया जाता है। अगर मुसलमान इसका विरोध करेगा, सड़कों पे आके इसका विरोध करेगा तो उनको आतंकवादी घोषित कर दिया जाएगा। मतलब अगर सांप्रदायिक दंगे की बात करें तो ये चीज़ इसमें आ जाती है कि अब मुसलमान जो है खुल के विरोध भी नहीं कर सकता है। गुजरात का ये मामला है, बनासकांठा का ये मामला बताया जा रहा है, जहां पे MODI की सरकार है, और जहां पे MODI की सरकार होते है मतलब कोई मुसलमान सही से समाज में रह भी नहीं सकता है और नमाज भी नहीं पढ़ सकता है। तो सवाल यही है कि MODI सरकार के होते हुए क्या कोई मुसलमान नमाज भी नहीं पढ़ सकता है? उसको अब रोक दिया जाएगा नमाज पढ़ने से? तो जहां पे डबल इंजन की सरकार चलाने वाले MODI जी कहते हैं डबल इंजन से डबल विकास, डबल इंजन से वो सिर्फ अपना विकास कर रहे हैं, किसी समाज या समुदाय का विकास नहीं कर रहे हैं। जहां 22 जनवरी को राम मंदिर का उद्घाटन होने जा रहा है और कहा जा रहा है कि दिवाली मनाई जाएगी और मंदिरों के साथ साथ मस्जिद में भी दिए जलाए जाएंगे। अब ये एक आस्था का विषय कहा जाए या कुछ भी, अब इस सब चीज़ों से ये चीज़ तो सामने आती है कि वो एक समुदाय के साथ हो गए हैं, दूसरे समुदाय के बारे में सोच ही नहीं रहे हैं। इसके साथ ही साथ असदुद्दीन ओवैसी जो हैं वो ये चीज़ कहते हैं कि मुसलमानों जाग जाओ, अब भी देर नहीं हुई है। इस तरीके की बयानबाजी कर रहे हैं कि मुसलमानों जाग जाओ, कि जिस तरीके से वो कह रहे हैं कि मस्जिदों को खतरा हो गया, अगर मुसलमान एकजुट नहीं होंगे तो मस्जिदों को काफ़ी खतरा होने वाला है। तो ये इस तरीके की टिप्पणी भी सामने नजर आती रहती है। वहीं MODI सरकार का इसमें क्या चीज़ है, क्योंकि कोई एक्शन अभी तक नहीं लिया गया है, क्योंकि वो कोई गलत काम नहीं कर रहा था, कोई चोरी नहीं कर रहा था, किसी को मार नहीं रहा था, कोई झगड़ा नहीं कर रहा था, सिर्फ अपने धर्म होने के नाते, मुसलमान होने के नाते नमाज पढ़ रहा था, उसके बाद भी उसको गिरफ्तार कर लिया गया। और इस पे जो गुजरात में जो भाजपा की सरकार है, डबल इंजन की सरकार है, सबका साथ सबका विकास के वादे कर रही है, अगर वहीं कोई वहीं कोई दूसरे धर्म के लोग अगर कोई झांकी निकाल रहे होते, कोई यात्रा कर रहे होते तो उनको कोई कुछ नहीं कहा जाता। लेकिन वहीं एक शख्स ने, एक शख्स ने जो एक अकेला व्यक्ति था, सैंतीस साल का बचौल खान, तो उसको गिरफ्तार कर लिया गया। आपकी इस पे क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि अगर एक युवक नमाज पढ़ लेता है सड़क पर, कोई सड़क जाम नहीं होती तो उसको गिरफ्तार कर लिया जाता है। वहीं दूसरी तरफ कुछ और चीज़ें, अगर कोई, कोई और धर्म के लोग कोई झांकियाँ निकालते तो उन्हें कोई कुछ नहीं कहता है। आपकी इस पे क्या राय है कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।